अगर आपको डाउट है कि आपका पार्टनर जो है वो आपसे सच्चा प्यार करता है या नहीं करता है, या वो आपके साथ लॉयल है या नहीं है, तो सबसे पहले आप हर शुक्रवार को,
और मैम फिजिकल उसके लिए कि फिजिकलिटी सही नहीं है, जो सेक्सुअलिटी है वो सही नहीं है।
अगर वो सही नहीं है तो सबसे पहले तो देखिए इसके अंदर ये देखना पड़ेगा कि कुंडली के अंदर दोनों के ग्रह कैसे टकरा रहे हैं, ठीक है। इसके अंदर हमें टेक्निकली जाना पड़ेगा।
अच्छा।
हाँ, पत्नी जितना खर्च करती है ना, पति के पास में धन के उतने स्रोत खुलते हैं।
ये बात भी ठीक है। तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मजेदार एपिसोड में। आज फिर से हमारे साथ है त्रिशला मैम। त्रिशला मैम आप तो हमारे फैमिली मेंबर ही हो चुके हो। आपके podcast, आपकी रील्स लोगों को इतनी ज़्यादा पसंद है कि हम बार बार आपको इतनी दूर बुला ही लेते हैं ट्रैफिक में फंसते फंसाते।
Thank you.
मैम कितनी वायरल हो रही है आप ऐसे रील्स पे, जगह जगह आप ही दिख रहे हो हर जगह।
जय श्री कृष्ण।
और बहुत सारे लोग उसका गलत फ़ायदा भी उठा रहे हैं, जैसे हमें पता चला कि मैं आप ही बताओ, वो थोड़ा क्लैरिफाई कर दो ऑडियंस को कि क्या चल रहा है आपके नाम से।
एक्चुअली क्या होता है कि जब आप सबके सामने आने लगते हो तो फिर लोग आपकी चीज़ों से ना अपनी इमारतें खड़ी करने लगते हैं, तो वही हो रहा है। लोग चैनल्स बना रहे हैं मेरी रील्स डाल डाल के। इवन अगर मैं आपको दिखाऊं तो सेम लोगो और नाम के अंदर कहीं डॉट लगा दिया, कहीं स्लैश लगा दिया, बस इतना सा अंतर है, और सेम नाम रख के और उनको अलग-अलग चैनल्स अपने क्रिएट करे हुए। करिए, आपको यूट्यूब से कमाना है कमाइए, आपको इंस्टा से कमाना है कमाइए, आपको फेसबुक से कमाना है कमाइए, आपको मेरी रील्स डालनी है, वीडियोस डालनी है, मुझसे ही मांग लो ना, मैं ही दे देती हूँ, डालो। किसी के घर में अगर दो रोटी आ रही है मेरी वजह से, मैं तो वैसे कौन ही हूँ, बहुत बड़ी बात कर रही हूँ, औकात नहीं है इतनी, पर अगर कारण मैं बन रही हूँ तो मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप करिए, खूब डालिए, लेकिन वहाँ पर आप लोगों के साथ फ्रॉड मत करिए। जैसे एक ने मेरे नाम से अच्छे खासे अपने फॉलोअर्स खड़े कर लिए, ninety one point, ninety two point one के उसके फॉलोअर्स हो गए, और उन्होंने वहाँ पर ठाकुर जी के मंदिर निर्माण से लोगों से पैसा लेना स्टार्ट करा।
ओहो।
मैंने आज तक अपने जीवन के अंदर कोई ऐसा काम नहीं करा जहां मुझे ये लगे कि ये पैसा मुझ पे खर्च होगा। वो चीज़ मैंने सेव करी है केवल एक उद्देश्य से कि मेरे ठाकुर जी का मंदिर बन जाए और जैसा मैं चाहती हूँ वैसा बन जाए। वो बहुत बड़ा ड्रीम है।
हम्म।
जिस दिन भी बनाऊंगी मैं अपने बलबूते पे बनाऊंगी। अपने माँ बाप को घर देने के लिए बच्चे भीख थोड़े ना मांगते हैं या दान थोड़े ना मांगते हैं।
पर ये तो गलत है मैम कि अ, आपके नाम पे आपके अकाउंट के थ्रू लोगों से पैसे निकलवाए जा रहे हैं।
अब उनको लग रहा था शायद कि इस तरीके से लोग जो भी आएगा उनका काम चल जाएगा। खैर उसको समझाया, अच्छा बच्चा था, समझ गया, सॉरी भी बोला उसने, जिसके लिए थे उनको वापस भी कर दिए, रिफंड भी कर दिए उसने पैसे।
बहुत सही, ये अच्छा हुआ।
हाँ, अच्छा इंसान था, समझ गया बात को। लेकिन मैं फिर भी आपके प्लेटफॉर्म पे बोल रही हूँ, आपको वीडियोस डालनी है डालिए, आपको यूट्यूब से पैसा लेना है लीजिए, मैं तो लेती नहीं, मैंने तो यूट्यूब से आज तक कभी पैसे नहीं लिए। आप लीजिए, आराम से लीजिए, पर ठाकुर जी के नाम से नहीं।
नहीं नहीं मैम, अच्छा हुआ आपने क्लियर कर दिया और ये बता दिया कि भाई मैं कभी चैरिटी नहीं करती। इनफैक्ट हम भी अपने प्लेटफॉर्म पे, हमने भी कभी अपने podcast में ये नहीं करा जनता से ये बोला कि तुम हमें पैसा दो या आगे कहीं हम चैरिटी में लगा रहे हैं या फिर कुछ भी।
मैं जब फर्स्ट टाइम आपके पास आई थी, शायद आपको याद हो, मैं आपके लिए दिवाली बॉक्स लेकर आई थी। हम अपनी तरफ से हम कितने लोगों को रोज़गार देते हैं। मैंने कभी किसी से नहीं कहा कि मेरा एनजीओ है, आप उसके अंदर पैसे, मैं मेरे को बनाना ही नहीं है एनजीओ।
सही बात है।
मेरी अपनी सामर्थ्य है, मैं जिसको दे सकती हूँ मैं दूंगी,
इनफैक्ट हमने भी मैम से पूछा था कि मैम हम कुछ हेल्प करें, तो आपने हमें भी मना कर दिया था कि नहीं ये हम खुद ही करते हैं।
चाहिए ही नहीं।
तो दोस्तों प्लीज़ बी अवेयर कि आप किसके अकाउंट में किसी भी चीज़ में कैसे पैसा दे रहे हो, कहाँ दे रहे हो, थोड़ा अवेयरनेस लाओ। हमारे देश में वैसे ही इतने स्कैम हो रहे हैं, तो अपने साथ इस इस एटलीस्ट इस नाम पे तो स्कैम ना हो, थोड़ा सा बी केयरफुल एंड
और जो कर रहा है वो प्लीज ना करे ठाकुर जी के नाम पे ऐसा कुछ।
हाँ
जब बनेगा तब मैं पक्का से आऊँगी और आपको बताऊंगी कि मंदिर निर्माण हो चुका है, अब आइए दर्शन करिए, आशीर्वाद लीजिए। वहाँ का आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगी, लेकिन उसके लिए कुछ चाहिए नहीं, बस आप लोगों की दुआएं और आप लोगों की ब्लेसिंग्स चाहिए कि वो ड्रीम मेरा जल्दी से जल्दी पूरा हो जाए।
बिल्कुल जल्दी होगा मैम। बट हम फ़िलहाल जो लोगों ने थंबनेल और टाइटल देख के podcast खोला है उस पे बात करते हैं, उसको लेकर आते हैं। आज दोस्तों बात होने वाली है सभी यंगस्टर्स के लिए, थोड़े मतलब
मुझे लग रहा है आज सारे एज ग्रुप कवर होने वाले हैं,
जिनकी शादी हो चुकी है वो भी,
जो शादी से परेशान है वो भी, जिनको नहीं हो रही वो भी, जो लिव इन में रह रहे हैं वो भी,
जिनको गर्लफ्रेंड नहीं मिल रही वो भी।
जिनके बॉयफ्रेंड्स हैं वो भी और जिनके गर्लफ्रेंड्स हैं वो भी।
और जिनके नहीं हैं वो भी।
हाँ बिल्कुल।
वही ना।
चलो उनमें तो हम आ जाते थे, हमारी बात।
चलो आज आज दोस्तों रेमेडी स्पेशल है। आज मैम से हमने बात करी थी कि मैम आप रेमेडीज़ पे ज़्यादा बात करेंगे हम और बीच बीच में पीछे की चीज़ें भी बताएंगे। तो मैम जो Relationship की स्टार्ट होती है ना, हम उस फेज़ से चलेंगे। तो सबसे पहला स्टेप होता है जिनके पास पार्टनर नहीं है, अच्छे पार्टनर की तलाश कर रहे हैं या परखे कैसे, कौन मेरे लिए सही है कौन नहीं है, किसके साथ निभेगी किसके साथ नहीं, तो उसके लिए कैसे एनालाइज करें, क्या रेमेडी करें, कुछ बताओ।
देखो बच्चा, एक तो ये होता है कि आप पहले कौन आपके लिए सही है कौन आपके लिए गलत है, इसके अंदर बहुत सारी कैलकुलेशंस आती हैं।
ठीक है,
कुछ एस्ट्रोलॉजी की आती है कि आपके जो नाम राशि है, उनकी जो नाम राशि है उसमें कितना दोनों के अंदर गुण मिल रहे हैं, या दोनों कितना एक दूसरे के साथ वफादारी दिखा रहे हैं, कितना कमिटेड हैं, कितना लंबा चल पाएंगे।
गुण मिल रहे हैं,
फिर दूसरी चीज़ ये आती है कि आप, आपका जो Relationship है वो क्या है, कार्मिक है या वो आपका ऐसा Relationship है जो आपको पूरी ज़िंदगी के लिए मिल गया है, यानी कि आपका सोल कनेक्शन है। क्या आप दोनों बिल्कुल एक जैसे हो जो एक दूसरे से मिलेंगे और फिर मिलके कुछ नया उत्पन्न कर देंगे, ट्विन फ्लेम।
हम्म।
ठीक है, इसके अंदर न्यूमरोलॉजी भी बहुत हेल्प करती है। इसके अंदर आपकी कुंडली के बैठे हुए ग्रह भी आपको बहुत सपोर्ट करते हैं।
तो ये तो हम एक बहुत बड़ी कैलकुलेशन है कि जो हमारी लाइफ में है वो हमारे लिए ठीक है या नहीं है। जैसे छोटे छोटे टिप्स बता देती हूँ। अगर आपको राहु की महादशा या अंतरदशा, प्रति अंतरदशा नहीं, राहु की महादशा या अंतरदशा में अगर आपके जीवन में कोई Relationship आपका स्टार्ट हो गया और उसका रिलेशन आपका मोबाइल के थ्रू, कंप्यूटर के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू चल रहा है, मतलब वो आपको ऐसे नहीं मिला कि ये मेरा फ्रेंड है, ये मेरा फ्रेंड है, एग्जैक्टली लॉन्ग डिस्टेंस ना हो, सेम ही सिटी में हो, लेकिन माध्यम जो है वो कहीं ना कहीं आपका ऑनलाइन है, ठीक है।
डेटिंग ऐप और वैसे।
तो वो Relationship आपको धोखा देगा ही देगा, वो आपके लिए कहीं ना कहीं सिर्फ कार्मिक रिलेशन ही बनकर रह जाएगा, ये पक्का है।
अच्छा। थोड़ा कार्मिक को भी आप बता सकते हो कि कार्मिक क्या कि
कार्मिक Relationship में क्या होता है कि कार्मिक Relationship में एक व्यक्ति, दो इंसान आपस में जुड़े, सबसे पहले क्या होता है उन दोनों के बीच में अट्रैक्शन, एक दूसरे को देखा, एक दूसरे को जाना, समझा, बातें करने लगे, बड़ा अट्रैक्शन आ गया। उस समय क्या होता है, पूरी दुनिया में केवल वही इंसान बस सही लगता है, चाहे वो कितना भी गलत हो, लेकिन वही इंसान सही लगता है।
बिल्कुल।
अट्रैक्शन, आपके अंदर एक सम्मोहन आ गया सामने वाले को लेकर, आप वशीभूत होते चले गए। ऐसे करवाया नहीं आपने किसी से, ये इन जनरल है, प्लैनेट्स आपका कर देते हैं।
अपने आप ही है।
उसके बाद क्या होता है, थोड़ा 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 समय निकलता गया। अब एक व्यक्ति तो जैसे एक्स और वाई है, एक्स तो इतना ज्यादा वशीभूत है कि उसको उसके अलावा दुनिया में कुछ और समझ ही नहीं आ रहा। पढ़ाई ताक पे रख दी, नौकरी ताक पे रख दी, माँ बाप रख दिए, समाज रख दिया, खुद को रख दिया, खुद की चिंता नहीं हो रही, खुद की परवाह नहीं हो रही, लेकिन दूसरे के लिए जान निकाल के रख दे रहा है।
हम्म।
दूसरा उसके लिए सब कुछ है, उसकी दुनिया ही वो है। एक तरीके से कहूं तो दुनिया ही वो उसकी नजर से देख रहा है। उसने कहा कि पीला रंग अच्छा है, हाँ पीला बहुत अच्छा है, मैं तो पीला ही खरीदूंगी, पीला ही हैंडबैग लूंगी। क्यों? क्योंकि उसको पीला बहुत पसंद है, है ना।
हम्म।
तो आप दूसरे के हिसाब से चलने लगते हो और वो व्यक्ति धीरे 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 करके आपसे अलग होने लग जाता है। तो आपको उस व्यक्ति से क्या मिलता है? दर्द, तकलीफ, परेशानियां। और वो आपके साथ क्या कर रहा होता है, जब उसको जरूरत है तो आप उसके लिए होने चाहिए, लेकिन जब आपको जरूरत है वो व्यक्ति आपके लिए नहीं होगा।
हम्म, बिल्कुल।
आपको वीडियो कॉल करनी है, आपको जरूरत है कि आप चाहते हो कि आप उसको देख लो, आप नहीं कर सकते, लड़ाई हो जाएगी, डांट देगा, ब्लॉक कर देगा, तुमने मुझसे बिना पूछे मुझे वीडियो कॉल कैसे कर लिया, तुम मुझ पर शक कर रही हो। ये दोनों है, मतलब मैं सिर्फ एक, क्योंकि मैं लड़की हूं तो मैं लड़की की तरफ से बोल रही हूँ, लड़का लड़की दोनों है, है ना।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जो दूसरा है, आप उसको रात को ढाई बजे भी कह दो आई नीड you, वो आपके लिए खड़ा है। ये कार्मिक है जो एक तरफ से चलता है, एक तरफ से निपटता है, और दूसरा व्यक्ति उसके जीवन में सिर्फ उसको दर्द देने के लिए, दुख देने के लिए या उसको यूज करने के लिए आता है। यूज किसी भी तरीके से कर सकता है, मेंटली, फिजिकली, फाइनेंशियली। बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, पैसा ले रहे हैं, हमारी जॉब नहीं लग रही है, हमारा बिजनेस सेट नहीं हो रहा, हमें थोड़ा हेल्प करो, हमें थोड़ा हेल्प करो, हमें थोड़ा हेल्प करो। कहीं उसको आपसे ज्यादा अमीर मिली, टाटा बाय बाय, तुम चलो।
फैमिली में दिक्कत है, तीस हजार रुपये चाहिए, ये भी बहुत चल रहा है आजकल।
एग्जैक्टली ये कार्मिक है, ये कार्मिक रिलेशन है।
हाँ।
इसका मतलब यह है कि आप पिछले जन्म से उस व्यक्ति से कुछ ऐसा लेकर आए हो, या आप उसके दर्द का कारण बने हो, या आपने इसी तरीके से कहीं ना कहीं उससे पैसे मांगे हैं या उसका यूज किया है जो वो इस जन्म में आपसे पूरा कर रहा है, मतलब बैलेंस कर रहा है।
अच्छा।
ये कार्मिक होता है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि इंसान रिले, अच्छा ये मल्टीपल भी हो सकता है, ये जरूरी नहीं है ये बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बीच में हो, ये दो दोस्तों के बीच भी हो सकता है, ये किसी Relationship में भी हो सकता है, जैसे कि बहन भाई में भी हो सकता है, माँ बेटे में भी हो सकता है, ये किसी भी रिश्ते में हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि कार्मिक रिलेशन जो है वो केवल और केवल आपको गर्लफ्रेंड या हस्बैंड या वाइफ इन्हीं से मिले, ये किसी से भी हो सकता है, ठीक है। आपको पहले तो ये जानना है कि आपकी स्टेज क्या है आपके Relationship की। अगर आपके Relationship की स्टेज कार्मिक है तो आपको समय रहते अपने, क्योंकि पता है क्या होता है जब कार्मिक रिलेशन होता है ना, तो जो एक बंदा होता है ना जो बहुत कनेक्टेड होता है, उसे ऐसा लगता है कि अगर ये सामने वाला मुझसे दूर हो गया ना, वो ख्याल भी आ गया कि ये सामने वाला मुझसे दूर हो गया, ऐसा लगता है यहाँ से जान निकल जाएगी, यहाँ से प्राण निकल जाएगा, बाहर आ जाएगा, जी नहीं पाएंगे, सांस नहीं आएगी, एंजाइटी होने लग जाती है, डिप्रेशन में चला जाता है।
दिल बाहर आ जाएगा।
तो एक ख्याल जब सोचो इतना दर्द दे रहा है, सच में ऐसा हुआ तो वो क्या करेगा? ऐसी कंडीशन में आपको, जब आपको ये समझ में आ जाए कि आपका कार्मिक Relationship है, आपको वाटर थेरेपी सबसे ज़्यादा करनी चाहिए, यानी कि आपको पानी के इर्द गिर्द ज़रूर रहना चाहिए। कुछ दिन जाइए प्रकृति के साथ, ऐसी जगह जहाँ पर नदी हो, वहाँ पर आप थोड़े दिन बिता कर आइए, ठीक है। रोजाना सोने से पहले आप हल्के गुनगुने पानी के अंदर थोड़ा सा नमक डालिए, उसके अंदर आप थोड़ा सा गुलाब जल डाल दीजिए और आप क्लिम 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 बोलते हुए अपने पैर उस पानी में डालकर कम से कम टेन टू फिफ्टीन मिनट्स बैठे रहिए और क्लिम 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 का जाप करते रहिए।
तो इसमें, इस वे में ये होगा कि अगर वो ब्रेकअप करता है तो मुझे असर नहीं होगा, या फिर ब्रेकअप ही नहीं
वाह।
हम संभाल सकते हैं।
होगा, अपने आप को संभाल सकते।
नहीं नहीं नहीं, अगर कार्मिक है तो देखिए वो रिलेशन तो टूटना है।
स्ट्रेंथ मिलेगी।
फिर अगर आप ये चाहते हो कि वो कार्मिक Relationship टूटे नहीं, फिर उसके लिए तो बहुत अलग अलग चीजें होती हैं जो आपके लिए करना संभव नहीं है।
मतलब पार्टनर को बेहतर बना सकते हैं।
बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं।
चीज़ों को भाई जो पुराना कार्मिक है उसको अगर हम काट देते हैं, उसकी कॉर्ड कटिंग कर देते हैं, तो हम नया रिलेशन वापस से डेवलप कर सकते हैं ना।
हम्म।
ये ऐसा तो है नहीं कि अगर आपकी किडनी खराब हो गई तो आपको दोबारा से किडनी नहीं लगाई जा सकती। चांसेस हैं, चांसेस हैं। तो देखना पड़ेगा कि आपका केस कितना टिपिकल है और कितनी उसमें परसेंटेज है उस चीज़ को वापस से रिवाइव करने की, ठीक। अब आप जब ये चीज़ें करते हैं तो आपको क्या होता है, स्ट्रेंथ मिलती है, स्ट्रेंथ मिलती है या तो उस Relationship से बाहर निकलने की, अपने आप को संभालने की, और आप उतना टूटते नहीं हो, आप उतना बिखरते नहीं हो, ठीक। और आपका जो वो पुराना कर्म है वो आपका कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से ख़त्म होता चला जाता है। इस मामले में अगर आपको समझ में आ रहा है कि आपका कार्मिक Relationship है तो आपको एवरी थर्सडे एक पीतल के ग्लास के अंदर पीली हल्दी भरकर किसी मंदिर में चढ़ानी चाहिए। ऐसा सात गुरुवार करना चाहिए और सातों गुरुवार आपका पीतल का जो ग्लास है ना वो नया होगा।
अच्छा।
और पीतल का ग्लास फुल भरना है।
हाँ हाँ हाँ, ये आपके पुराने जो Relationship है जिसकी वजह से आपको दर्द हो रहा है, दुख हो रहा है, आपको समझ में आ रहा है सामने वाला प्यार नहीं कर रहा, इग्नोर कर रहा है, ऑनलाइन बैठा है पर मेरा मैसेज नहीं पढ़ रहा, है ना, बड़ा दर्द देता है।
हम्म।
जो ये बच्चे ये बर्दाश्त करते हैं ना, सच में वो पता है लास्ट
सीन देखते रहते हैं, सीन।
नीला टिक आ चुका है, अब दो टिक आ चुके हैं, लेकिन रिप्लाई क्यों नहीं कर रही है ये?
देख क्यों नहीं रही है, ऑनलाइन तीन घंटे बैठी है पर मेरा क्यों नहीं देख रही है, मुझे क्यों नहीं जवाब दे रही है।
बीस मिनट हो गए।
तो ये जो ये जो ख्याल होते हैं ना, ये जीने नहीं देते। सीरियसली, हम तो हंसी मजाक में बात कर रहे हैं, जो बच्चे बर्दाश्त करते हैं ना वो दर्द हमारे लिए सोच पाना भी ना असंभव है।
सही बात है।
तो ये चीज़ें करने से आपको कार्मिक Relationship में कहीं ना कहीं बहुत सुकून मिलने लगता है, आप उस चीज़ से बाहर आने लगते हो। और अगर आपके ग्रह नक्षत्र और अच्छे हुए, आपकी अगर पुनर्जन्म की और अच्छी आपके साथ में पुण्य चीज़ें हुई, तो कहीं ना कहीं ये छोटे-छोटे उपाय भी ना क्या पता कुछ ऐसे कर दे कि उसका मन बदल जाए, उसके भाव बदल जाए, वो आपको आपकी वैल्यू करने लग जाए। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो हमारे को कोई नुकसान नहीं करेंगी। सबसे पहली बात तो ये, विदाउट कुंडली हम आपको जो रेमेडीज़ दे रही हैं होम्योपैथिक है, ये आपका कुछ फ़ायदा नहीं कर रही तो ये आपका कुछ नुकसान नहीं करेंगी। फ़ायदा तो हंड्रेड परसेंट करती हैं, नुकसान कुछ नहीं करी, क्योंकि आप दान कर रहे हो, आप पुण्य कर रहे हो, तो इनका ग्रहों के साथ कोई संबंध नहीं है, ये आपके कर्मों से जुड़ा है, राइट। तो सबसे पहली चीज़ ये है। फिर आपकी लाइफ के अंदर कोई पार्टनर नहीं है, आप सिंगल हो, आपके Relationship टिक नहीं पा रहे, आपको बार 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 Relationship को लेकर प्रॉब्लम्स होती जा रही हैं, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको एक अपने घर के ईस्ट वॉल पर राम दरबार की फोटो लगा देनी चाहिए,
अच्छा।
ठीक है। राम दरबार की फोटो लगाने के बाद आपने जिस दिन भी वो फोटो लगाई, उसके नेक्स्ट डे से मॉर्निंग और इवनिंग उस तस्वीर के सामने आपको खड़े होकर एक वैदिक स्विच वर्ड बोलना है। आपने बहुत इटालियन और ये सारे स्विच वर्ड्स पे काम किया, मैं आपको वैदिक स्विच वर्ड बताती हूँ। रामाय राम भद्राय, रामाय राम भद्राय,
अच्छा।
और ये कितनी बार बोलना है?
11 टाइम्स।
अच्छा।
और इसका क्या मतलब क्या है?
इससे क्या होगा कि आपकी लाइफ के अंदर जो कमी है, जो आपकी एक, आपको जो अपना सोल पार्टनर चाहिए, देखिए एक <clears throat> एक मेल और एक फीमेल, ये दोनों सिर्फ जब एक दूसरे के साथ होते हैं ना, तो इससे एक नए जीव की उत्पत्ति के अलावा उन दोनों का एनर्जी सिस्टम भी इन्हेंस होता है।
हम्म।
एक व्यक्ति अपने जीवन में कुछ नहीं कर पा रहा है, उसका कंसंट्रेशन ठीक नहीं है। पुराने ज़माने में लोग क्या कहते थे, ये लड़का सारे दिन घूमता रहता है, आवारागर्दी करता रहता है, इसकी शादी करा दो, चाहे काम कर रहा है नहीं कर रहा है, नौकरी है नहीं है, पैसा है नहीं है, इसकी शादी कर दो, ये संभल जाएगा।
कर दो, सही बात है।
क्यों? क्योंकि आपका लाइफ पार्टनर आ जाएगा आपको बैलेंस करने के लिए, आपको संभालने के लिए। आपकी एनर्जीज जो डिस्ट्रैक्ट हो रही है ना, वो चैनलाइज्ड हो जाएंगी दूसरे पार्टनर के मिलते ही।
करेक्ट।
ठीक है, एक तरीके से ये समझ लीजिए कि आपकी लाइफ ऑन ट्रैक हो जाएगी अगर आपको सही पार्टनर मिल गया तो। पार्टनर्स आपस में केवल एक दूसरे के साथ मिलके ज़िंदगी चलाने का काम नहीं करते, गाड़ी के दो पहिए नहीं होते। अगर दो पार्टनर सही से मिल गए ना, तो आप ये मान के चलिए उनके जीवन की हर चीज़, हर चीज़ इतनी हाई हो जाती है कि कोई सोच नहीं सकता।
पर मैम यही तो एक इशू है कि सही पार्टनर ही नहीं मिलता, वो कैसे मिले?
सही पार्टनर कैसे नहीं मिलता, मैं आपको बताती हूँ। इसके अंदर आपका एक तो हॉरोस्कोप बहुत काम करता है, ठीक है, सही समय पर सही रूप में। अब मेरे पास एक बच्चा है जो शादी के लिए बहुत परेशान हो रहा है क्योंकि उनके फादर नहीं है और उनकी मदर है, तो उनको एक ऐसी लड़की चाहिए जो उनकी मदर की देखभाल कर ले।
हम्म।
पहले तो आजकल कोई लड़कियां हाँ ही नहीं करती सास के साथ रहने के लिए।
हाँ मैम, टाइम बहुत ख़राब चल रहा है यार।
सास अकेली है तो वो तो मेरे पति पे सारा अपना वो जमा के रखेगी, कोई और भाई बहन नहीं है तो उसका बहुत लाड आएगा, तो ऐसी फैमिली तो चलनी, पहले ही प्रिडिक्शन हो गई है कि ऐसी फैमिली तो चलनी ही नहीं है, क्योंकि अकेला लड़का है उसको माँ को संभालना पड़ेगा और माँ तो वैसे ही लड़कों से बहुत प्यार करती है। ठीक है, चलो एक लड़की ने हाँ करी, मिली उसको और उसने हाँ करी, और उसकी शर्त क्या थी, हम ना किड्स नहीं करेंगे, हम बच्चे पैदा नहीं करेंगे। तो भाई घर कैसे चलेगा, वंश कैसे चलेगा, कुत्ते बिल्ली पाल लेंगे।
ये नया चल गया आजकल।
आपके जाने के बाद कुत्ते बिल्ली आपका अंतिम संस्कार करेंगे, आपका पिंडदान करेंगे। मतलब आप समझ रहे हैं, सही सोच आपको कब मिलेगी। अब उसकी कुंडली में कुछ ऐसा योग है कि एक टाइम तक उसको कोई भी सही पार्टनर मिलना ही नहीं है, तो मैंने उसको बोला आप सर्च करना ही बंद कर दो, इस टाइम पीरियड तक सर्च करना ही बंद कर दो। इसके बाद हम देखना स्टार्ट करते हैं तो हमें कोई ना कोई सही पार्टनर टकराएगा ज़रूर, मिलेगा ज़रूर। कुंडली में बहुत सारे योग भी होते हैं और बहुत सारे दोष भी होते हैं, जैसे मांगलिक दोष है, जैसे मिलन बाधा दोष है। आपने देखा है आजकल बच्चे लिव इन में रह रहे हैं,
मैम ये तो बहुत ज़्यादा देख रहे हैं और ये बहुत बढ़ भी गया। इनफैक्ट लोग ये भी कह रहे हैं कि शादी कर लो या लिव इन में रह लो, तो बात तो एक ही है, जब साथ में रहना ही है तो लिव इन में रह लो, शादी क्यों करनी है?
मैम कई लोग शादी से पहले लिव इन में रह के देखते हैं कि चेकिंग हो जाएगी।
ट्राई कर रहे हैं, ट्राई एंड टेस्टेड, ज़िंदगी ट्राई एंड टेस्टेड हो गई है बच्चे।
हाँ। और उसी उसी में ही ब्रेकअप या मतलब चीज़ें नहीं चल पाती, ये वाली चीज़ है और ज़्यादातर है ये।
शादी और लिव इन का अंतर बता देती हूँ आपको। शादी जो हमारी परंपरा है ना, वो यूं ही नहीं बनी है, उसका अपना एक बहुत, जिसे कहते हैं जड़ से लॉजिक है, ठीक है। तो शादी के जितने संस्कार होते हैं ना, उन संस्कारों का मतलब ये होता है कि वधू जो है वर के वाम अंग में आ जाती है। वाम अंग में आते ही वो उस वर की हर एक चीज की आधी अधिकारी हो जाती है, धर्म की, कर्म की, धन की, परिवार की, बच्चों की, मान की, मर्यादा की, हर चीज की वाम अंग में आते ही कहते हैं ना, अब आप मुझे वाम अंग में ले रहे हो।
हम्म।
जब वचन लेते हैं तो वो पूछती है कि अब मैं आपके वाम अंग में आ सकती हूँ। इसका मतलब ये होता है वही आपकी मैरिज है।
सब फिफ्टी फिफ्टी हो गया उस।
सब फिफ्टी फिफ्टी हो गया। अब आप पाप करोगे वो भी फिफ्टी, पुण्य करोगे वो भी फिफ्टी, ठीक है।
हम्म।
इसीलिए जब कहते हैं पत्नी कोई पूजा पाठ या कुछ भी करती है तो ऑटोमेटिकली वो पति को लग जाती है।
हम्म।
आदमियों को इसीलिए कर्म क्षेत्र पकड़ाया गया और औरतों को इसीलिए धर्म क्षेत्र पकड़ाया गया कि आप घर में हो, आप पूजा करो, भगवान की आरती करो, आप मंत्र जाप करो, आप रिचुअल्स करो, आप जितने भी त्योहार आ रहे हैं वो सब निभाओ, आप चांद को देखकर आप व्रत तोड़ो, आप ये व्रत करो, आप ये व्रत करो। क्यों? क्योंकि जितना पत्नी करती जाएगी उसका आधा तो पति को ऑटोमेटिक मिलता जाएगा, वो वाम अंग में आ चुकी है।
सही बात है।
ये है मैरिज। ये जो सात वचन है ना, ये सात वचन मजाक नहीं है। इनका एक एक वचन का बहुत बहुत गहरा, जिसे कहते हैं आपके जीवन के अंदर एक कनेक्शन है, है ना। अब लिव इन में क्या होता है, अच्छा पहली बात तो लोगों को मैं क्लियर कर दूं बच्चों, लिव इन और शादी, आप जो आपको लगता है हम सब कुछ तो कर रहे हैं लिव इन में रह के, क्या है जो नहीं कर रहे हैं? हम सेक्सुअली एक दूसरे के साथ इन्वॉल्व हैं, हम एक दूसरे के साथ खाना पीना खा रहे हैं, हम एक दूसरे के साथ खुश रह रहे हैं।
ये जितनी भी चीज़ें आप कह रहे हो ना, ये मैं लॉ के हिसाब से नहीं बता रही, मैं अपने पुराण और शास्त्र के हिसाब से बता रही हूँ, ये लीगल नहीं है।
अच्छा ऐसा कुछ है ही नहीं मतलब ऐसी Relationship
आप जो कर रहे हो, मतलब वो लड़की कुंवारी ही मानी जाएगी।
वो खुद को ही कुआरा मान रहे हैं, वो इसी में ही खुश हैं कि हम तो कुंवारे हैं जी।
तो आप मुझे फिर एक बात बताइए, मैं घुमा फिरा के नहीं लाना चाहती, लेकिन मैं क्या करूं, मेरे को लाना पड़ता है उन चीज़ों पे। फिर जब आपकी मृत्यु होगी तो आपका सारे संस्कार किस तरह होंगे, विवाहिता के रूप में या कुंवारी के रूप में? फिर आप भूत प्रेत चुड़ैल इस योनि में नहीं जाओगे, इस बात की क्या गारंटी है?
हम्म।
अच्छा मैम, कुछ लोग वैसे अगर देखा जाए शादी से पहले बच्चे भी कर ले रहे हैं, या फिर शादी हो जाती है, शादी हो जाती है और शादी होते ही सातवें महीने में बेबी हो जाता है, तो that is also not right.
तो आप ये देखो ना कि फिर उन बच्चों की लाइफ, आप, मैंने देखिए इन चीज़ों पे ना बहुत रिसर्च करी है। जैसे मैं बाल सुधार गृह में बहुत जाती हूँ, ये मेरी आदत है, मैं उन बच्चों से जाकर बातें करती हूँ, पूछती हूँ उनकी हिस्ट्री ऐसी क्या रही है, क्यों उनके घर में ऐसी चीज़ें हुई हैं कि वो इस तरह की प्रवृत्ति के हो गए, उन्होंने किसी का खून कर दिया, उन्होंने किसी का रेप कर दिया, क्यों आ रही हैं लोगों के अंदर ये चीज़ें? इसीलिए क्योंकि अब क्या है, संस्कार रहे ही नहीं है, ख़त्म हो चुके हैं। अभी जो चीज़ें चल रही है, जितने भी आपके फॉरेन के अंदर ये सारे कॉन्सेप्ट चल रहे थे, अब ये क्यों मैरिजेस की तरफ आने लग गए? ये क्यों सारे के सारे इंडिया आकर और यहाँ के पंडितों से सात फेरे लगवाकर शादियाँ करवाने के लिए इंटरेस्टेड है? क्यों ऐसी रील्स वायरल हो रही है कि वो लोग यहाँ आते हैं, बाकायदा जोड़े पहने जा रहे हैं शादी के, और फिर शादियाँ हो रही हैं? क्यों हो रहा है ये सब? इसीलिए क्योंकि उनको उसका कहीं ना कहीं जो नेगेटिव इम्पैक्ट है ना, वो अब दिखना स्टार्ट हो गया है।
इंडिया में तो मैम, इंडिया में तो ये अब बहुत बढ़ चुका है कि शादी पहले बाद में होती है, बच्चा पहले हो जा।
ये ये एक दौर है, ये एक दौर है जो अभी चलेगा। फिर एक टाइम के बाद जब इसकी लोगों को परेशानियां आने लगेंगी, इसकी नेगेटिविटीज़ दिखने लगेंगी, फिर अपने आप माइंड चेंज होगा और वापस वो पुराने की तरफ जाएंगे। इतिहास बार बार यूं ही तोड़ना दोहराया जाता है, वो फिर दोहराया जाएगा, है ना।
लिव इन में हम देखा भी जाए तो रिस्पेक्ट भी बहुत कम होती है कि शादी करके आप किसी के घर गए हो तो उसमें ज़्यादा होता है ये सब।
मान सम्मान नहीं मिलता, सारी चीज। हाँ, तो इसके अंदर क्या है कि जो लोग लिव इन में रह रहे हैं उनकी कुंडली में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है कि उनको लीगल मैरिज नहीं मिलेगी, सामाजिक तौर पर उनकी शादी पर ठप्पा नहीं लगेगा, मतलब वो वाम अंग में अपने प्रवेश नहीं करी है, या वो लड़का जो है उसका आधा पार्टनर उसकी लाइफ में नहीं आया। आप अधूरे ही हो। आप बेशक ये कह लो कि मैं लिव इन में हूँ, मैंने बच्चे भी पैदा कर लिए, सब कुछ कर लिया, वो तो जानवर भी कर रहे हैं।
हम्म।
वो तो जानवर भी कर रहे हैं, तो मतलब आपको जाना है जानवर वाली योनि में, पक्की बात है, तो जाइए। नहीं जाना है और आप ये चाहते हो कि आपको साथ में ही रहना है, एक दूसरे के हमेशा होके ही रहना है, एक दूसरे का ही बन के रहना है पूरी ज़िंदगी, और आपको इस Relationship को एक नाम चाहिए और नहीं हो पा रहा है, लड़का नहीं मान रहा या लड़की नहीं मान रही, जो भी है, जो भी फैमिली इश्यूज हैं आप दोनों के बीच, तो उसके लिए आपको एक सिंपल सा छोटा सा उपाय कर लेना चाहिए। हर मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर आपको पाँच ग्राम सिंदूर, पाँच ग्राम जो ऑरेंज वाला सिंदूर होता है वो चढ़ा देना है, और साथ में आपको वहीं पर बैठकर राम रक्षा स्तोत्र का पाठ कर लेना है। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये तो हमारे को उच्चारण करने में दिक्कत आती है, तो कोई बात नहीं, आप वहां पर बैठिए, अपने कानों में वो टिप्पी लगाइए, क्या बोलते हो आप उसको, हाँ जो भी है वो लगाइए, और वहां पे बैठ के आप सुन लीजिए आंखें बंद करके, ठीक है।
एयरपॉड,
या अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो आप पंडित जी से कह दीजिए कि पंडित जी मेरा आप संकल्प ले लीजिए, संकल्प लेके आप मेरे नाम से ये पाठ कर दीजिए, मैं बैठ के सुन रही हूँ या सुन रहा हूँ, ठीक। दूसरी, शनिवार के दिन आपको अपने घर की वेस्ट वॉल के ऊपर दो पक्षियों के फोटो लगा देने चाहिए, कपल, मतलब एक जैसे दो पक्षी, नर और मादा, वो लगा दीजिए, और उनके ऊपर आपको लिख देना है रेड पेन से, आपको उनके ऊपर लिख देना है रम,
R U M, अच्छा, या हिंदी में र म।
रम कैसे भी लिख दो जैसा आपका मन कर रहा है। अब जो
मैम हिंदी में ही लिखवा लो, रम तो फिर कुछ और लग जाएगा इंग्लिश वाला तो।
ठंड में तो फिर वो फिर कुछ और ही बोतलें बोतलें आई जा रही हैं।
कोई बात नहीं, वो अब जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी।
कभी रम की बोतलें ही ज्यादा।
पता लग रहा है कपल नशे में धोता है रम लिखते ही।
बेटा वो भी एक नशा ही है, प्रेम से बड़ा कोई नशा नहीं है।
हाँ।
सही बात है ये तो।
सही कह रहे हो मैम।
तो ये काम करेंगे आप सैटरडे को, और वहां पर आपको एटलीस्ट हर रोज एक बार खड़े होके अपनी जो भी आपके मन की इच्छा है उसको आपको मैनिफेस्ट करना है। लाइक आपका नाम सपोज करिए आपका नाम है सीता और आप जिससे प्यार करती है उनका नाम है राकेश, तो आपको ऐसा बोलना है कि सीता और राकेश का विवाह हो जाए, लीगल मैरिज हो जाए और हम दोनों जो हैं एक दूसरे के साथ हमेशा रहने लगे, ठीक। अगर ये कपल दोनों एक साथ में मिलके शुक्रवार के दिन शिवजी के मंदिर में जाकर एक दूसरे के साथ शहद चढ़ा देता है, एक दूसरे को हाथ लगा के शहद चढ़ा देता है, तो ऐसा करने से भी इनकी जो शादी है वो पक्की हो जाती है।
ये वाला जो दूसरा रेमेडी बताया ना, ये वो भी कर सकते हैं जो लवर्स हैं, जिनकी फैमिली नहीं मान रही, जिनकी फैमिली की तरफ से डिस्प्यूट्स आ रहे हैं, जो शादी करना चाह रहे हैं पर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ दिक्कतें आ रही हैं, वो भी अगर मिलकर ये काम करेंगे तो उनको इस चीज़ में बहुत राहत मिलेगी।
ओके।
जिनकी शादियां नहीं हो पा रही, रीज़न कोई भी हो, लव मैरिज करना चाह रहे हैं पर शादी नहीं हो पा रही, सैटरडे के दिन एक छोटी सी शहद की शीशी ले लीजिए, उसके अंदर एक बादाम डाल दीजिए, उसके ऊपर एक लाल रंग का धागा बांध दीजिए और एक पेपर के ऊपर दोनों का नाम लिखिए रेड पेन से और उस डिब्बी को उसके ऊपर रख दीजिए।
अच्छा।
11 डेज उसको वहीं रखे रहने दीजिए और 11 डेज के बाद पेपर और वो डिब्बी उठाकर किसी भी मंदिर में जाकर चढ़ाइए
अच्छा।
और अपनी विश बोलाइए कि मैं इससे शादी करना चाहती हूँ, मैंने इसको मन से अपना पति माना है या पत्नी माना है, ये हमेशा मेरे साथ रहे, ये मुझसे कभी अलग ना हो।
तो घर वाले भी अगर नहीं मान रहे तो मान जाएंगे।
जो भी हर्डल्स होंगे वो कम से कम आपकी लाइफ से हट जाएंगे, आपकी जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएंगी, आपको पता लग जाएगा कि दिस इज़ द वे जिस पे हम जा सकते हैं।
कोई ना कोई रास्ता निकल जाए।
हाँ, कोई ना कोई रास्ता निकल जाएगा। देखिए, रेमेडीज चमत्कार नहीं करती हैं, रेमेडीज आपको कहीं ना कहीं डायरेक्शन दिखा देती हैं,
हाँ,
हम्म।
आपके लिए रास्ते खोल देती हैं, आपकी लाइफ के जो गड्ढे हैं ना उनको हील कर देती है, भर देती हैं। तो क्या होता है, आपको एक स्मूथ पाथ मिल गया, अब आप चलिए उस पर। मैं तो जब भी अटकती हूँ जिंदगी में, मैं बस आँख बंद करके बोलती हूँ राह दे कृष्णा, यही मेरा स्विच वर्ड है, राह दे कृष्णा, और कृष्णा राह दिखा देते हैं।
हम्म हम्म।
ये एक यूनिवर्सल स्विच वर्ड है जो आपने बताया अभी।
हम्म।
तो ये इसी तरीके से, क्योंकि देखिए मनुष्य के पास क्या नहीं है, पैर है, हाथ है, आंख है, नाक है, सिर है, सब कुछ है। वो अपना कर्म स्वयं कर सकता है, पूरा चिंतन में है, वो अपना आराम से सब चीजें देख सकता है, सोच सकता है, कर सकता है। लेकिन वो कहाँ भटकता है, जब उसके ग्रह उसको भटकाने लगते हैं तो उसको चीजें क्लियर विजन नहीं दिखता। विजन से ही तो भटकते हैं हम, चाहे नौकरी हो, चाहे शादी हो, चाहे बच्चे हो, विजन जब क्लियर नहीं होता तो सब कुछ खराब है ना।
बिल्कुल।
तो यहाँ पर हमें ये काम करना चाहिए। जिनके लव मैरिज में बहुत प्रॉब्लम आ रही हो, लाइक कमिटमेंट नहीं मिल रहा हो, एक लंबा रिश्ता चल गया, अब कमिटमेंट नहीं मिल रहा।
चीटिंग वीटिंग हो गई हो।
लोग कहते हैं किसी को ज़बरदस्ती अपना, ज़बरदस्ती क्या है, वो है तो आपका ही ना, इतने सालों से जब आपका था, ये टी शर्ट आपने पहन ली, अब ये आपने कहीं उठाकर रख दी, ठीक है, अब आप इसको पहनना चाह रहे हो लेकिन ये आपको मिल नहीं रही, तो क्या आप इसको ढूंढने का प्रयास नहीं करोगे?
ढूंढेंगे।
या आप ये कह दोगे वो मेरी थी ही नहीं, खो गई, जाने दो। ये तो वैरागियों की बातें हैं, ये तो ऐसे लोगों की बातें हैं जो जिनको कुछ नहीं मिला तो छोड़ दो। ये तो बहुत आसान तरीका है जीवन में कुछ जब भागना हो किसी चीज से छोड़ दो। मेरे हिसाब से प्रेम एक ऐसी, राधा रानी को श्री कृष्ण याद नहीं थे तो क्या उन्होंने प्रयास नहीं किया उनको अपनी यादें दिलाने का?
क्या उन्होंने प्रयास नहीं किया राधा रानी के हृदय में अपने प्रेम को वापस से जागृत करने का? तो ये तो सिर्फ श्री राम जी ने प्रयास नहीं किया अपनी वाइफ को वापस लाने का, उनको भी कह देना चाहिए था रावण ले गया छोड़ दो, दूसरी आ जाएंगी छोड़ दो। ये छोड़ दो वाली प्रवृत्ति क्यों आती है? रिश्ता आपका है, आपका बंदा या बंदी है, आपके साथ इतने साल रहा है। मेरे हिसाब से तो अगर मैं कहूँ तो वो मेरी पर्सनल, मेरा ही अंग है। आप मुझे ये कहो मेरे यहाँ हाथ में घाव हो गया, इसको काट दो और छोड़ दो, ये क्या बात हुई?
हम्म, सही बात है।
नहीं, मैं इसको हील करने की कोशिश करूंगी, मैं अपनी अंतिम सांस तक प्रयत्न करूंगी कि मेरी जो ये जख्म है ये भर जाए, है ना। तो एक रिश्ता जब टूटने लगता है और एक उसको बचाने का प्रयास करे, इसका मतलब उस रिश्ते में अभी भी कुछ है बाकी, वो खत्म नहीं हुआ है, अभी भी बहुत कुछ है जो उसके अंदर सुधर सकता है, क्योंकि एक का प्रयास अभी भी चालू है, उसके दिल उसकी आत्मा से वो रिश्ता टूटा नहीं है। डोर ये ऐसे नहीं होती कि एक डोर है बस दोनों से बंधी है, बीच में से कट गई कट गई, नहीं, ये दो डोर है।
तो मैम इसकी रेमेडी क्या है?
इसकी रेमेडी यह है कि अगर कोई Relationship आपका ब्रेकअप हो रहा है,
हम ये मैरिड अनमैरिड दोनों का बता रहे हैं आप,
ये आप लंबा Relationship अगर किसी का है उसके लिए बता रहे हो,
दोनों के लिए कर सकते हैं,
मतलब कोई डेट कर रहा है दस साल से या फिर कोई मैरिड है, अब वो डिवोर्स के स्टेज पे है या फिर वो सेपरेट होने के उसमें है, तो उनके लिए रेमेडीज
अब उसको कमिटमेंट नहीं मिल रही।
वो कर सकते हैं, ठीक है।
हैं।
तो इसके लिए क्या करना है आपको, ये एक पूरा हफ्ता होगा। अब हफ्ते का दिन आप कोई भी चुन सकते हो, आपने मंडे से चालू करा, ट्यूसडे से, पर आपने जैसे ट्यूसडे से चालू करा तो आपको ट्यूसडे तक ही ये काम करना है, डेली रोजाना। आप एक हफ्ता डेली नंगे पैर अपने घर से आसपास कोई भी मंदिर हो वहां आप जाकर एक फेरा लगा कर आओगे, ठीक है। आप अपना एक यूज करा हुआ कपड़ा लोगे, इसके अंदर आप वाइट कलर के एक रुमाल के ऊपर, फ्रेश होना चाहिए रुमाल, बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए, उसको आप धोएंगे नहीं, कुछ नहीं करेंगे, मार्केट से लाएंगे और उसको बिछा देंगे अपने यूज करे हुए कपड़े के ऊपर। उसके ऊपर आप लिखेंगे one two five six, one two five six, और उसके नीचे आप लिखेंगे क्लिम,
क्लेम।
स्पेलिंग बता दो।
K L double E M, क्लिम, ठीक है।
अच्छा।
और उसके ऊपर आप दो इलायची रख देंगे, ठीक। अब आप वो जो वाइट वाला जो आप रुमाल लाए हो उसके चारों तरफ नॉट लगा देंगे, गांठ जैसे लग जाती है, हम अपने रिश्ते में गांठ बांध रहे हैं, अब ये नहीं खुलेगी, इस तरीके से करके। और आप अपने कपड़े के साथ उसको अच्छे से रैप कर दोगे और रैप करके आप अपने घर में इसे किसी भी नॉर्थ वॉल पर रख दो। अगर आपके वहाँ पे कोई अलमीरा नहीं है तो आप एक कोई छोटा सा बैग ले लो, कोई पाउच ले लो जिसके अंदर आप डाल के इसको वहाँ पर रख दीजिए, है ना।
जी।
अगर आपका बेड है, बेड के अंदर रख दीजिए, ठीक है। कोई आपका टीवी का कोई कैबिनेट वगैरह बना हुआ है उसके पीछे डाल दीजिए।
ठीक। और ये जब आप करेंगे इसको, जिस दिन आपने करा उस दिन से लेकर 11 दिन तक रोज रात को सोने से पहले आप हनुमान बाबा को याद करेंगे, स्मरण करेंगे और उनसे ये कहेंगे जैसे आपने राम जी और सीता जी को मिलाया है वैसे ही आप मुझे मेरे पार्टनर से मिलाएंगे। रोज ये आपको विश सोने से पहले मैनिफेस्ट करके 11 डेज तक सोना है।
ये दोनों पार्टनर्स को करना है।
दोनों कैसे करेंगे? एक अगर तोड़ रहा है तो एक ही करेगा,
एक तो चाहता ही नहीं ना मैं रहूं,
एक भी कर लेगा तो भी वो चीज़ कंप्लीट हो जाएगी, उसका दिल जो है वो उसके लिए अच्छा होने लग जाएगा।
और हम गारंटीड है कि होगा अच्छा।
थाउजेंड परसेंट होगा अगर आप सच्चे मन सच्ची लगन से करेंगे तो।
और कितने दिनों में?
देखिए आपने 11 दिन तो आपने करा ये पूरा, मतलब 12 दिन आपने करा इस चीज़ को।
नहीं मतलब कि उस चीज का असर।
कोई भी चीज़ जो आपकी, आप कोई भी पूजा करते हो, कोई भी रेमेडी करते हो ना, वो 3 के आंकड़े में पूरी होती है। लाइक 3 घड़ी, 3 पहर, 3 घंटा, 3 दिन, 3 हफ्ते और साथ ही साथ में 3 साल,
अच्छा।
तीन हफ्ते से तीन साल बहुत लंबा हो गया।
महीना नहीं आएगा,
अरे बाप रे,
ठीक है। तो ये आपकी रेमेडी जो है, आप जो भी करते हो, अब वो डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली कितना सपोर्ट कर रही है,
हम्म।
आपकी कुंडली कितना सपोर्ट कर रही है उस चीज़ को, तो उस हिसाब से ये चीज़ें होती हैं।
मैम ये तो चलो आपने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, रेमेडीज़ भी बता दी, जिसको गर्लफ्रेंड या पार्टनर नहीं मिल रहा उसकी रेमेडीज़ आपने बताई, जिनके बीच में लड़ाइयाँ हो रही हैं उनकी रेमेडी आपने बताई। बट अक्सर जो लोग मैरिड हैं, अब उनका पार्टनर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर रहा है और मालूम पड़ गया, निकल नहीं पा रहा है बाहर, बट वो उस चीज़ से वो करे जा रहे हैं, तो उनकी भी रेमेडीज़ हैं, पता लगवाने की रेमेडीज़ भी हैं क्या, या कुछ उपाय हैं?
बिल्कुल है। अगर आपको डाउट है कि आपका पार्टनर जो है वो आपसे सच्चा प्यार करता है या नहीं करता है, या वो आपके साथ लॉयल है या नहीं है, तो सबसे पहले आप हर शुक्रवार को किसी भी कुंवारी लड़की को मेकअप का सामान गिफ्ट करना चालू कर दीजिए।
अच्छा।
आपको लॉयल्टी पता लग जाएगी अपने पार्टनर की,
किस रूप में, मतलब कुछ ना कुछ ऐसा होगा।
आपके सामने अपने आप पिक्चर आ जाएगी।
अच्छा,
हाँ, आपको कुछ ना कुछ ऐसा पता लग जाएगा। प्रकृति, यूनिवर्स, ठाकुर जी आपको अपने आप दिखा देंगे कि ये बंदा तेरे को कहीं चीट तो नहीं कर रहा,
जिस लड़की को मेकअप किट मिला उसके तो बल्ले बल्ले।
ठीक है। आप अपने फोन वर्ड, आपका जो फोन है उसका जो पासवर्ड होता है उसमें एक नंबर ज्यादा से ज्यादा रखिए,
एट।
एट नंबर।
आपको लॉयल्टी पता लगेगी अपने पार्टनर की, ठीक है।
ओ।
आप जब भी अपने पार्टनर को कॉल करें और सामने से जैसे वो कुछ बोल रहा है, आपको कोई बात बोल रहा है, ठीक है, आप बोलिए इंद्राणी त्रिपुर सुंदरी आप मनी मन में ग्यारह बार बोल लीजिए, इंद्राणी त्रिपुर सुंदरी,
तो आएगी वो साइड बाहर।
वो साइड बाहर आएगी। कैसे आएगी, किस रूप में आएगी मुझे नहीं पता, लेकिन वो सामने आपके जरूर आएगा।
अच्छा।
और ये इंद्राणी त्रिपुर सुंदरी जो स्विच वर्ड है ना, ये लड़कियां अपने आप को अट्रैक्शन बढ़ाने के लिए भी कर सकती हैं। ये केवल लड़कियों के लिए है,
अच्छा, लड़के लड़का अगर चीट हो रहा हो किसी लड़की से तो वो भी यही बोल सकता।
तो वो भी यही बोल सकता है, ठीक है। अब अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका पार्टनर किसी और के साथ बार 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 इन्वॉल्व हो रहा है, आप अपने घर के एस एस डब्ल्यू में,
साउथ ऑफ साउथ वेस्ट.
है ना, एस एस डब्ल्यू में आप ऐसे पौधे लगा दीजिए जिनमें फूल आते हैं,
हम्म।
अच्छा।
फूल वाले पौधे लगा दीजिए एस एस डब्ल्यू में,
उससे क्या होगा?
आपके सामने सच्चाई आ जाएगी। कई बार हमारे दिमाग का फितूर भी तो होता है, हमें बेवजह का शक भी तो होता है, हम ओवर पॉजेसिव भी तो होते हैं।
सही बात है। हम्म।
कोई भी फूल लगा दे।
जिसमें कोई भी पौधा ऐसा जिसमें फूल आता है, आप लगा दीजिए।
हम्म।
अगर उस एरिया में लगे हुए पौधे बार बार मर रहे हैं, डेफिनेटली आपके और आपके पार्टनरशिप, आपके पार्टनर के बीच में, आपकी पार्टनरशिप में कोई थर्ड बंदा इन्वॉल्व हो रहा है। ज़रूरी नहीं है उनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर ही होगा, कोई तीसरा उनका ब्रेन वॉश ज़रूर कर रहा है।
हम्म।
अब ये तीसरा कोई भी हो सकता है, उनका रिश्तेदार, उनके घर वाले, उनका कोई दोस्त, उनका कोई ऑफिस में काम करने वाला, जो आप दोनों के बीच में बेवजह मनमुटाव पैदा करने की कोशिश कर रहा है।
हम्म। सही बात है। और हम इसकी भी कोई रेमेडी है जैसे कि मेरे को उसके साथ रहना ही है, मतलब मुझे पता है कि चीटिंग हो सकती है, करी नहीं है अभी, कर सकता है आगे जाके, तो उस वे में कि भाई ना करे चीटिंग।
राधा कृष्ण के मंदिर में हर शुक्रवार को जाकर गुलाब के फूल चढ़ाना चालू कर दीजिए। राधा रानी के श्री चरणों में हर शुक्रवार को जाकर शहद और दो बताशे चढ़ाना चालू कर दीजिए। वाइट वाले बताशे आते हैं, है ना, वो चढ़ाना चालू कर दीजिए।
हम्म हम्म हम्म
अगर आप ये चाहते हो कि आपका जो प्रेम है वो हमेशा के लिए आपका होकर रह जाए और आपको ऐसा लगता है कि नहीं वो आपके लिए ठीक है, आपको चीट नहीं कर रहा, तो आप ये काम करिए।
ओके।
एक राधा रानी ही ऐसी हैं जिनके पास आप जब कभी भी जाएंगे वो आपके प्रेम को कभी आपसे अलग नहीं होने देंगे।
अरे वाह।
विरहा की पीड़ा उनसे अच्छा कोई नहीं जानता। उन्हें पता है कि प्रेम में एक दूसरे से दूर रहना, जुदाई सहना क्या होता है ना, ये दर्द सिर्फ और सिर्फ श्री जी ही जानती हैं और कोई नहीं जानता।
जी बिल्कुल सही।
जे तन लागे वही मन जाने, है ना, पीर पराई कोई ना जाने। जिसने सहा है ना वही जान सकता है कि उसमें क्या होगा। मैंने आपको इंजेक्शन लगाया तो आपको पता होगा उस इंजेक्शन का दर्द क्या होता है। मेरी राधा रानी ने वो विरह सही है, वो पीड़ा सही है, तो उनको पता है प्रेम का बिछड़ना कैसा होता है। उनसे जाकर आप प्रेम मांगेंगे तो वो ज़रूर देंगे।
मैम अगर Relationship की बात कर ही रहे हैं तो कुछ रेमेडीज़ उसकी भी बता दीजिए। काफ़ी कपल्स हैं जो बेबी कंसीव नहीं कर पाते हैं।
पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपको मालूम है कि आपके हस्बैंड का या आपके पार्टनर का किसी के हाँ
हाँ, उसको निकलवाना है वहाँ से।
हाँ।
एक एक्स्ट्रा अफेयर चल रहा है तो उसको ख़त्म करना है। अगर आपको उनका नाम पता है, है ना, आपको अगर उनका नाम पता है तो आप एक पेपर के ऊपर ब्लैक कलर से सेवन टाइम उसका नाम लिख देंगे, वो जो जिसके साथ उनका अफेयर है उसका, ठीक है। फिर आप एक बाउल लेंगे, ये काम आपको शनिवार को करना है और रात्रि में करना है, सूर्य जब ढल जाएंगे उसके बाद, और सेवन सैटरडेज आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। आपको एक बाउल लेना है, उसके अंदर आपको पानी भर लेना है। काली वाली जो राई होती है ना, सरसों काली वाली, उस राई को आपको उसके अंदर डाल देना एक मुट्ठी, ठीक है। आपको लगभग लगभग तीन से चार घंटे इसको रखकर छोड़ देना है, है ना। उसके बाद आप क्या करेंगे, जो ये पानी है इसको तो आप छान कर अलग कर देंगे, और जो राई है ना वो आप उसी पेपर में जिसमें आपने नाम लिखा था उसी पेपर में डालकर उसको अच्छे से आप रैप करके और घर से बाहर निकल जाइए अपने से, और आपके घर से जो भी साउथ डायरेक्शन हो वहां जाकर कोई हल्का सा खड्डा खोद के उसमें आप दबा दीजिए और इलेवन टाइम्स बोलिए उच्चाटन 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 उच्चाटन। इन दोनों के बीच का जो Relationship है वो ख़त्म हो जाएगा। दोनों के बीच जो भी बिना मतलब का एक पौधा पनप रहा है ना,
अच्छा, जड़ से नाश हो जाएगा।
खत्म है मामला फिर।
ये कोई भी कर सकता है,
वैसे इसमें बहुत सारी चीज़ें होती है लेकिन वो किसी एक्सपर्ट से ही कराएं तो अच्छा होता है, जैसे कि वशीकरण एंड ऑल।
पर ये कराना चाहिए वैसे।
मैंने फिर वही आपको, अच्छा एक बात बताइए, अगर आपके पेट में कोई ऐसी गांठ हो गई है जो आपको बहुत दर्द दे रही है, बहुत पीड़ा दे रही है, तो क्या आप ऑपरेशन नहीं कराएंगे, सर्जरी नहीं कराएंगे?
पर उस वे में, इस वे में लेकिन छोड़ देना बेटर नहीं है कि वो वन सा चीटर।
एक गलत इंसान के साथ रहना ज़्यादा बड़ी वो है।
माँ क्यों नहीं छोड़ देती अपने बेटे को जब वो गलत होता है तो? एक बहन क्यों नहीं छोड़ देती अपने भाई को जब वो गलत होता है तो? एक पत्नी ही पति को क्यों छोड़ने पर आ जाती है? ये डाइवोर्स केवल एक पति पत्नी के बीच ही क्यों बनाया गया है? इतना इतना हल्का है ये रिश्ता, इतना ज़्यादा हल्का है ये रिश्ता कि जिसे यूं ही तोड़ देना चाहिए। अगर कोई एक भटक गया है तो दूसरे का धर्म या उसका कर्म नहीं बनता उसको सही रास्ते पर लाना, उसको सही राह दिखाना। मेरे घर का कोई व्यक्ति अगर राह भटक जाए तो क्या मैं उसको फ़ोन पे रास्ता वापस आने का नहीं दिखाऊंगी? या मैं उसको रास्ता नहीं दिखाऊंगी, यहाँ से नहीं आगे से मुड़ जा, या लेफ्ट से मुड़ जा, यहाँ से ऐसे टर्न कर, यहाँ से ऐसे आ जा, मैं नहीं दिखाऊंगी राह। एक प्रयास तो करना चाहिए,
आपका ये कहना है कि एक बार एक बार प्रयास कर लो।
प्रयास तो करना चाहिए। क्या पता, क्या पता ग्रह नक्षत्र मिलकर कुछ ऐसा कर रहे हो, क्या पता आपके कर्म मिलकर कुछ ऐसा कर रहे हो। बहुत सारे लोग हैं मानते नहीं हैं, हर बात पे झूठी कस्में खा लेते, मम्मी कसम मैंने नहीं किया।
कसम से भाई, कसम खा के बोल रहा हूँ, विद्या की कसम मैंने नहीं किया। आपको पता है इन चीज़ों के भी कर्ज लगते हैं आपको। ये चीज़ें भी इकट्ठी हो के कहीं ना कहीं आपके लिए बद्दुआएं बन जाती हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आपके घर पर ऐसी चीज़ें कर कर छोड़ देते हैं जिससे आपका रिश्ता टूट जाए। क्या आप उसको तोड़ने का प्रयास नहीं करेंगे? क्या ये सही नहीं है कि हमारे ऊपर कोई चीज़ गलत हुई है तो हम उसको सुधारें, या हमें ये गिव अप करके कह देना चाहिए इंसान इतना गलत था तो इतने साल कैसे था आपके साथ? आप 99% लोगों से बात करके देखिए, वो यही कहेंगे वो पहले बहुत अच्छा था, पता नहीं अब उसको क्या हो गया। इसका मतलब कुछ तो गलत हो गया, हम उस गलत को सही नहीं करेंगे। मैं उन लोगों को वशीकरण करने के लिए बिल्कुल नहीं कहती जो ये कहते हैं फलानी भाभी पे कर दो, मेरी साली पे कर दो, बगल वाली आंटी पे कर दो, जूते खा लो।
ये तो गलत है मैम,
ये गलत है, ये गलत है। आप किसी को जानते नहीं, आप किसी को पहचानते नहीं, उसकी इच्छा के विरुद्ध आप उसको अपना बनाने की कोशिश करने के लिए वशीकरण जैसी चीज करो, ये गलत है। और वो भी जस्ट फॉर द सेक्स, ये गलत है। वासना के लिए नहीं। जो बच्चियां अपना घर बचाना चाहती हैं, जो अपने बच्चों को उनके बाप का साया देना चाहती हैं, या जो बच्चे ये चाहते हैं कि ये औरत अगर घर से चली गई तो ये बच्चे दर दर के हो जाएंगे, वो आदमी अगर ये काम करेंगे तो गलत नहीं है। अगर ईश्वर ने बनाई है कुछ चीजें तो कुछ सोच के ही बनाई होगी ना।
सही बात है।
दवाइयां बनी हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं उसकी बीमारी भी होगी ना।
मैम थोड़ा मैरिजेस की बात करते हैं, जो कपल शादी हो जाती है जिनकी और उनके बीच मन मुटाव है, टॉक्सिक Relationship है, लड़ाइयाँ हो रही है बात बात पे, उस वे में बताओ, उस वे में भी कोई रेमेडी है?
बहुत सारी रेमेडी है, पर अगर आपके घर में कलह बहुत हो रहा है, कलह किसी से भी हो रहा है, तो आपको ट्यूसडे से स्टार्ट करना है ये स्विच वर्ड। और कैसे करना है, ईस्ट की तरफ आपको फेस कर लेना है। दिन में रात में कभी भी करो, पिंक कलर का कपड़ा पहन लो, ठीक है।
हम्म।
और 21 टाइम्स से लेके 108 टाइम्स जितना आपका मन करे आप इसको बोल सकते हो। और स्विच वर्ड क्या है, कलह नाशाए।
कलह नाशाए।
कलेश का नाश करो।
और मतलब इसका मतलब अगर सास बहू सा कोई सास कलेश करवा रही है, कोई घर में कोई और कलेश करवा रहा है, तो इस वे में भी बोल सकते हो उसको।
इसको अपन ऐसे भी बोल सकते हैं, अगर सास बहू को लेकर दिक्कत आ रही है या प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो अपन इसको इस तरीके से करेंगे कि आपके घर का जो साउथ वेस्ट है, है ना, साउथ वेस्ट वॉल के ऊपर आप एक लोटस लगा देंगे, रेड कलर का लोटस, उसका पिक्चर लगा देंगे और वहां पर आप खड़े होकर 11 टाइम्स दिन में एक बार वही पिंक कलर का कपड़ा आप पहनेंगे, दिन में एक बार आपको बोलना है कलह नाशम,
पति पत्नी में तो नाशाए बोलना है और सास बहू में नाशम। अरे वाह,
और भाभी और ननद में हो रही है तो?
तो भी नाशम, क्योंकि जड़ से खत्म करना है ना, खत्म कर देना है उसको।
अच्छा। बिल्कुल।
इसी तरीके से अगर कोई आपसे अच्छे से बात नहीं करता, रिस्पेक्ट नहीं दे रहा, आपसे बहुत गंदी तरीके से, हस्बैंड बहुत गंदी तरीके से या वाइफ बहुत गंदी तरीके से या सास बहुत गंदी तरीके से बात कर रही है, तो आपको क्या करना है, आपको ना लगभग लगभग दो टीस्पून चीनी ले लेनी है, उसको एक कटोरी में रख दीजिए, ठीक है।
रिस्पेक्ट नहीं है।
और आपको 11 टाइम्स बोलना है मृदु भाषी, मृदु भाषी, 11 टाइम्स आपने बोला। और इस चीनी को आप चाय में, कॉफ़ी में, किसी भी तरह या खीर में मिलाकर उस व्यक्ति को खिला दीजिए।
अच्छा।
जब मौका लगे तब कर लीजिए, रोज तो मौका मिले रोज कर लीजिए,
ये उस वे में भी काम करेगा जैसे लड़कियों को काफी सुनने को मिलता है कि तू तो घर से कुछ लाई नहीं अपने।
सब चीज़ों में काम करेगा ये तो, बल्कि उन लोगों के लिए भी काम करेगा जो ऑफिस में अपने बॉस से सुनते हैं या अपने इर्द गिर्द के लोगों से बहुत सुनते हैं, गाली गलौज बहुत खाते हैं। ऐसे लोग कुछ भी ना करें, ये चाय में मिला के या कॉफ़ी में मिलाने का काम ना करें। जब वो व्यक्ति सामने हो ना तो मन ही मन ग्यारह बार आप बोल लीजिए,
हम्म।
ये अच्छा है मैम। वैसे
जो भी आपसे मतलब अच्छे से मृदु अच्छी भाष भाषा में बात करने के लिए बोल रहे हैं हम, है ना, ये कर सकते हैं।
मैम हस्बैंड वाइफ में एक और वो चीज़ रहती है हमेशा कि कभी कभी वाइफ की कंप्लेन रहती है तुम तो मुझे खर्चे के लिए पैसा नहीं देते, कभी पति की कंप्लेन रहती है तुम खर्चा बहुत करती हो, और कभी दोनों की कंप्लेन रहती है कि यार हम पे तो कुछ बचता ही नहीं, जो आता है घर में खर्च हो जाता है। तो ये तीनों के लिए एक बढ़िया सी रेमेडी बताओ एक एक
मैं तीनों के लिए एक एक रेमेडी बता देती हूँ, पर आपकी शादी नहीं हुई, आपको ये सब कैसे पता?
मैम ये सब वही सुनी सुनाई बातें हैं।
मैम गर्लफ्रेंड भी तो करवा देती है खर्चा।
चलो, आ, पत्नी बहुत पैसे खर्च करती है, पति बहुत परेशान है, तो आपको फ्राइडे के दिन राधा गोविंद के मंदिर में जाकर रजनीगंधा के पुष्प पांच लेकर उसे रेड कलर के धागे या रिबन से बांधकर चढ़ा देने चाहिए, खर्चे रुक जाएंगे।
अच्छा।
अच्छा।
ठीक है, आपका बेटर हाफ है ना, खर्चे रुक जाएंगे। अगर पति आपको खर्च करने के लिए पैसे नहीं देता, कंजूसी दिखाता है, आपकी छोटी छोटी ज़रूरतों को पूरा नहीं करता, आपको शुक्रवार के दिन संतरा और चेरी या लीची जो अवेलेबल हो मौसम के हिसाब से आपको जाकर मंदिर में चढ़ा देनी चाहिए। सात, ग्यारह, इक्कीस शुक्रवार ये काम करिए, पति के स्वभाव में अंतर आएगा ही आएगा।
ऐसा तो नहीं है पति बेचारा लुट पिट जाए और यहाँ आके कमेंट करे। भाई साहब इतना खर्चा कर दिया।
इतने ज़्यादा संतरे चढ़ा दिए।
पत्नी जितना खर्च करती है ना, पति के पास में धन के उतने स्रोत खुलते हैं।
ये बात भी ठीक है।
पर मैम फिर एक बार ये भी तो हो जाता है, एक सीड भी तो हो जाता है कि अब तो बस कर, अब कितने एलवी के बैग और ये वो ये सब कितना खर्चा कराएगी, तो परेशान हो रही है।
जिसकी किस्मत से आ रहा है, जो आपके घर की गृह लक्ष्मी, आपको पता है मेरे नाना जी हर दिवाली पर लक्ष्मी माँ की पूजा बाद में करते थे, पट्टे पे बैठा के मेरी नानी की पूजा करते थे, उनको एक सोने का गहना हमेशा देते थे, कहते थे मेरी गृह लक्ष्मी मुझसे प्रसन्न नहीं हुई तो मैं उस लक्ष्मी को प्रसन्न करके क्या करूं।
तो बहुत
बीवियों की तो चांदी चांदी है इस मामले में फिर।
<laughs> अच्छा मैम थर्ड जो थी कि अगर सेविंग नहीं हो पा रही है।
हाँ, अगर आपकी सेविंग नहीं हो पा रही है और आपको बहुत प्रॉब्लम हो रही है, दोनों हस्बैंड वाइफ बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, कर्जे है या आमदनी उतनी नहीं है, बरकत नहीं है, है ना, तो आपको अपने घर के नॉर्थ पोर्शन के अंदर एक कांच के बाउल में लगभग इक्यावन सिक्के रखने चाहिए। इक्यावन सिक्के जो होंगे वो सेम होंगे, जैसे दो के सिक्के हैं तो इक्यावन, पाँच के हैं तो इक्यावन, दस के हैं तो इक्यावन, ठीक है। और उसमें दो पत्तियां आप केसर की रख देंगे, ठीक। और आपको किसी भी शुभ दिन से ये कार्य चालू करना है, जैसे कि अभी गुप्त नवरात्रियां आ रही हैं, होली आ रही है, शिवरात्रि आ रही है, कोई भी अच्छे दिन से इस कार्य को आप प्रारंभ करिए। नहा धोकर सफेद रंग का कपड़ा पहनकर आपको उस बाउल के सामने जाकर खड़े होकर 108 टाइम्स बोलना है अक्षय पात्रम।
तो इससे सेविंग्स होंगी ही होंगी घर में।
बरकत के रास्ते खुल जाएंगे। आप जो भी कमा रहे हैं उसमें आपको बरकत के रास्ते खुल जाएंगे, आपके पास पैसा टिकने लगेगा, ठीक है। और ये लगातार आपको 45 डेज तक करना है। अगर लेडीज पीरियड्स में हो जाए तो वो 5 दिन छोड़ दीजिएगा, उसके बाद फिर कंटिन्यू कर लीजिएगा।
और मैम फिजिकल उसके लिए कि फिजिकलिटी सही नहीं है, जो सेक्सुअलिटी है वो सही नहीं है।
अगर वो सही नहीं है तो सबसे पहले तो देखिए इसके अंदर ये देखना पड़ेगा कि कुंडली के अंदर दोनों के ग्रह कैसे टकरा रहे हैं, ठीक है। इसके अंदर हमें टेक्निकली जाना पड़ेगा।
अच्छा।
हाँ, फिर भी अगर ये चीज़ अच्छी नहीं है या अच्छा नहीं हो पा रहा है, अभी फोर्टीन फरवरी को विदेश का वैलेंटाइन है, लेकिन हमारे देश का वैलेंटाइन है, मतलब हमारा सनातनियों का बसंत पंचमी,
हिंदी कैलेंडर के हिसाब से।
हाँ हमारा वैलेंटाइन है, है ना। उस दिन कामदेव और रति ऐसा कहते हैं पृथ्वी पर भ्रमण करते हैं,
अच्छा।
ठीक है। तो उस दिन आपको दोनों हस्बैंड वाइफ को एक साथ में मिलकर लाल रंग के वस्त्र पहनकर किसी भी ऐसे मंदिर में जहां जोड़े से भगवान हो, जैसे हनुमान जी के मंदिर में नहीं, भैरव बाबा के मंदिर में नहीं, या तो माता पार्वती और शिव जी के मंदिर में, या राधा कृष्ण के मंदिर में, या राम सीता के, या लक्ष्मी जी विष्णु जी के मंदिर में, ऐसे मंदिर में जाकर आपको अपने हाथ से पीले रंग के पुष्प और पीले रंग के वस्त्र चढ़ा कर आने।
ओके।
मैम कुछ इन जनरल भी बता दो आप हमारी ऑडियंस के लिए, बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिन जो चाहते हैं हमारा रिश्ता अच्छा बना रहे, हालांकि कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है और बढ़िया हो जाए, कुछ जनरल रेमेडी जो सब कर सकते हो।
पति पत्नी के बीच में सबसे ज़्यादा जो दिक्कत मुझे समझ में आती है वो होती है इसलिए क्योंकि जब परिवार इन्वॉल्व हो जाता है। जब तक लवर्स होते हैं ना तब तक वो सिर्फ एक दूसरे के होते हैं, एक दूसरे के लिए होते हैं और एक दूसरे को ही समर्पित होते हैं। लेकिन जैसे ही विवाह हो जाता है ना, शादी पूरे परिवार से हो जाती है आपकी। अब मामी ने कुछ बोल दिया, भाभी ने कुछ बोल दिया, माँ ने कुछ बोल दिया, बहन ने कुछ बोल दिया, कलह चालू, रोज कलह हो रहे हैं, रोज कलह हो रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसे में क्या होता है, अगर आपको आपकी सास सास दोनों तरफ की हो सकती हैं, लड़की की भी सास और लड़के की भी सास, सास से या आपको अपने रिलेटिव से अगर प्रॉब्लम्स खड़ी हो रही है तो सात मंगलवार आपको केले के ऊपर सात लौंग लगाकर हनुमान जी के मंदिर में चढ़ा कर आनी है।
मैम सास से भी हनुमान जी छुटकारा दिला देते,
हनुमान जी जब भूत प्रेतों से दिला देते तो सास क्या चीज़ है।
पर मैम हनुमान हनुमान जी तो ब्रह्मचारी है ना, वो वो कैसे परिवारों में इन्वॉल्व होते हैं?
देखिए, परिवारों में इन्वॉल्व नहीं होते, वो आपके कष्टों से आपको बाहर निकालने का कार्य करते हैं। आपकी पीड़ा, कोई भी भगवान, कोई भी ग्रंथ, हम भी, मैं भी, आप भी कभी ये नहीं चाहोगे कि किसी का घर टूटे।
हम्म।
अगर किसी की बुद्धि खराब है तो उसकी बुद्धि सही हो जाए। कोई अब किसी के लिए सोच के ही बैठा है कि यार ये तो मेरे लिए अपनी माँ के घर से सिल्क की साड़ी नहीं लाई, इस बात पे उस लड़की को इतना सुना दिया जाता है, इतना पीड़ित किया जाता है, क्या ये सही है?
नहीं मैम बिल्कुल नहीं।
क्यों? क्योंकि एक की बुद्धि खराब है तो दूसरे का जीवन खराब हो रहा है।
हम्म।
तो उस बुद्धि को सही करने के लिए हम हनुमान बाबा से रिक्वेस्ट कर रहे हैं।
अच्छा।
मैम इन सब रेमेडीज में से आपने कोई सी अप्लाई करी है अपने ऊपर?
मेरे ऊपर सबसे बड़ी एक रेमेडी है जो मेरे ठाकुर जी हैं।
<laughs>
मैं पूरे दिन जब उनका नाम लेती हूँ ना तो मेरे जीवन के सारे कष्ट ऐसे छू मंतर हो जाते हैं।
हम्म।
मैं बस एक ही चीज़ है जो मैं बार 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 बोलती रहती हूँ, मेरे गोविंद, मेरे गोविंद, मेरे गोविंद। ये मेरा स्विच वर्ड है और मुझे ऐसा लगता है सब कुछ अपने आप ठीक होता चला जाता है।
हाँ।
अच्छा मैम एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात थी जो हम फ़ोन पे भी डिस्कस कर रहे थे कि आप बता रहे थे कि बहुत लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि शादी में सात फेरे होते हैं, सात फेरे नहीं होते, तो एक बार वो बताओगे आप थोड़ा सा?
फेरे चार होते हैं, सात फेरे नहीं होते, फेरे चार होते हैं। फेरे लेने का तरीका होता है, है ना। आजकल तो पंडितों को पता ही नहीं है, शादियां एक एक दिन दो दो दिन की हो गई हैं, ठीक है, जबकि शादियां एक एक जो उसके अंदर रिचुअल होता है ना वो मायने रखता है।
हम्म।
मैम सही तरीका भी अगर आप बताओ।
सही तरीके के लिए फिर मैं अपने भाई को लेकर आऊंगी आपके podcast पे, क्योंकि वो काम ये वो करता है,
शादी कराते हैं वो?
वो पंडित है, वो मतलब पंडिताई से रिलेटेड आपको जो भी कर्म कांड जो भी आपको पूछना है ना, वो आपको एक एक चीज वो संस्कृत में आपको श्लोकों के साथ बता देगा कि ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा।
वाह।
लेकिन आप ये कह रहे हैं कि जैसे डेस्टिनेशन वेडिंग्स होती हैं बहुत सी अ, मतलब इवेंट्स लोग एक दिन में ही रख लेते हैं दो दिन में ख़त्म कर लेते हैं शादी के सारे तो वो गलत है।
गलत नहीं है, लेकिन शादियों को ना थोड़ा सा तरीके से करें, क्योंकि ये जीवन भर का नहीं, सात जन्मों का संबंध होता है। और एक लड़का एक लड़की जुड़कर मानसिक, आर्थिक, शारीरिक तीनों तरह से वृद्धि करने का कार्य करते हैं। जब एक कपल मिलता है तो उन दोनों के मिलने से उस घर के अंदर लक्ष्मी भी आती है, उस घर के अंदर नाम प्रतिष्ठा भी आती है, सम्मान भी आता है, आपका वंश भी बढ़ता है, आप दोनों स्वस्थ रहेंगे, आप दोनों का माइंड अच्छा रहेगा, तो आप न जाने कितने और लोगों के लिए कितना अच्छा कर पाएंगे, ठीक है ना। तो मेरा ऐसा कहना है कि शादी को शादी के तरीके से ही होना चाहिए। जैसे कि पाँच दिन के बिंदायक बैठाए जाते हैं, मुझे नहीं पता आपके यहाँ क्या कहते हैं, शायद गणेश पूजा कहते हैं, पाँच दिन के गणेश जी बैठाए जाते हैं। और फिर उसके अंदर रोजाना ऐसा होता है कि औरतें आती हैं, मंगल गीत गाती हैं, और वो रोज कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ उनको बांटा जाता है, कभी लड्डू, कभी बताशे, कभी कुछ ऐसा करके रिवाज होते हैं सारे के सारे। तेल बान होता है, दही हल्दी होती है, हल्दी की आ, उसके अंदर परंपरा है जो करी जाती है। दही हल्दी तो हमारे ठाकुर जी की याद आ गई, सॉरी, हल्दी की परंपरा होती है। इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो करे जाते हैं।
मैम फेरों के लिए आप क्या कह रहे थे कि सात नहीं होते चार होते हैं?
फेरे चार होते हैं और उसकी क्या होती है, पूरा का पूरा जो फेरे का जो कुंड तैयार किया जाता है और उसके जो एंगल होता है वो इस तरीके से होता है कि जो लड़की तीन फेरे लेती है ना वो डबल गिने जाते हैं,
अच्छा।
वो छह होते हैं।
आजकल तो हम इसका भी कॉन्सेप्ट थोड़े होगी कि भाई फास्ट फॉरवर्ड एक घंटे में ख़त्म करो। ऐसे क्योंकि पहले तो टाइम लगता था।
आजकल तो भाई, आजकल तो मैंने देखा है फिल्मी गानों पे फेरे हो रहे हैं।
हाँ।
सही कह रहे हो मैम, वैसे अब तो सब उल्टा पुल्टा ही हो रहा है। तो वैसे आप बता रहे थे एंगल्स के हिसाब से
ये थोड़ा टेक्निकल है, तो जब कभी मेरा भाई आएगा ना तो वो आपको समझाएगा, क्योंकि वो ज़्यादा अच्छे से आपको बताता है। लेकिन जो लड़के लड़की की फेरे के टाइम पे जो उनके बीच की दूरी होती है ना, वो भी काउंट की जाती है अगर अपन शास्त्रों के हिसाब से चले तो। तो जो वचन है वो आपके साथ होते हैं, फेरे आपके चार होते हैं। और मेरे को नहीं पता कि सब जगह ऐसा है या नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ लोकगीत भी जो होते हैं वो चार होते हैं। तो लड़की के जो तीन फेरे होते हैं वो डबल काउंट कर लिए।
फिर चार बार ही चक्कर लेते हैं बेसिकली आपके यहाँ ये कह रहे हैं आप।
हाँ, वो सब जगह ही चार लेंगे, जो भी आपको तरीके से शादी कराएगा वो बोले, लेकिन वो साथ जाते, क्योंकि वो जो डिग्री होती है ना वो इस तरीके से ही आपकी काउंट होती है, इसलिए।
हम्म।
एक चीज़ और मैं आपको बताती हूँ, लोगों को शायद पता है या नहीं पता, जब आपका ये फेरे होते हैं उसके बाद में कांसे का पात्र लड़की को देना ये बहुत शुभ माना जाता है।
वो कौन देता है?
माँ बाप की तरफ से जाता है कांसे का पात्र।
अभी बहुत सारी शादियों का सीज़न आ रहा है तो लोग ये देख कर फिर रेक्टिफाई कर सकते हैं।
कांसे का पात्र ज़रूर दिया जाता है। फिर कुछ लोग उसको ब्राह्मणों को दे देते हैं, कुछ साथ ले जाते हैं, कुछ उसमें अलग अलग जगह के अलग अलग रिचुअल्स हैं, कुछ उसके अंदर धान भर के वो वापस से मायके में दे देते हैं, क्योंकि लड़की ऐसे माना जाता है दोनों घर की लक्ष्मी है, तो यहाँ का भी ना जाए और वहाँ भी बरकत आए, तो उसके लिए ये रिचुअल करा जाता है।
ओके।
हम्म।
हमें तो मैम खास पता नहीं, बड़े बूढ़ों को ही पता है वैसे तो, सही सही पता होगा <laughs> सुनने भी।
मैम कुछ एक जनरल रेमेडीज़ पे वापस आते हैं, मैंने आपसे पूछा था जो सब कर सके, सबकी लाइफ अच्छी रहे, शादीशुदा ज़िंदगी बढ़िया चलती रहे।
जो बेडरूम होता है उसको हमेशा ऐसा रखना चाहिए कि वहाँ से अच्छी अच्छी सौंधी सौंधी सुगंध हमेशा आती रहे। तो उसके लिए आप अपने बेडरूम के अंदर आर्टिफिशियल फ्लावर्स में हर फ्राइडे को परफ्यूम या इत्र ज़रूर लगा दीजिए ताकि उसकी सुगंध बनी रहे। आजकल तो इतने अच्छे अच्छे अरोमा फ्रेशनर्स आते हैं जो भी आप लगा सकते हैं। अपने बेडरूम के अंदर संडे के दिन लोबान ज़रूर जलाना चाहिए। इससे जो नेगेटिविटीज़ होती है हस्बैंड वाइफ के बीच में, जो भी प्रॉब्लम्स टेंशन्स जो होती हैं वो दूर हो जाती हैं। हस्बैंड वाइफ को दोनों को मिलके साल में एक बार बहते हुए जल के अंदर कम से कम ढाई किलो रेवड़ी ज़रूर बहानी चाहिए।
इससे क्या होगा?
इससे एक तो बरकत हमेशा बनी रहती है, स्वास्थ्य हमेशा सही रहता है, शारीरिक रूप से दोनों के बीच में कभी भी किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होता। एक सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि हस्बैंड वाइफ के बीच में अंडरस्टैंडिंग बहुत होनी चाहिए, झूठ नहीं होना चाहिए, धोखा नहीं होना चाहिए। उसके लिए मंगलवार के दिन किसी भी पंडिताइन को, ये हस्बैंड भी कर सकते हैं और वाइफ भी कर सकती हैं, किसी भी पंडिताइन को आपको सुहाग की सामग्री दान करनी चाहिए और ऐसा तीन-तीन महीने में एक बार करते रहिए।
हम्म।
ऑल राइट दोस्तों, मज़ा आ गया त्रिशला मैम के साथ। और मैम के पास इतनी सारी नॉलेज है कि हम इनको बार बार तंग करते रहेंगे, आपके लिए बुलाते रहेंगे, आपके लिए और सारी रेमेडीज़ हम पूछते रहेंगे। पर फिलहाल इस एपिसोड को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके लिए ये एपिसोड हेल्पफुल था तो प्लीज़ इसे अपने तक ना रखें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। त्रिशला मैम को कैसे रीच आउट करना है उसके लिए जो उनकी टीम का ऑथेंटिक नंबर है और उनका जो अपना पर्सनल यूट्यूब चैनल है वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं, यहाँ गोल बटन भी आ रहा है, प्लीज़ उसी नंबर से उन्हें रीच आउट करें। अगर आप नहीं रीच आउट कर पा रहे तो थोड़ा पेशेंस रखें, Instagram भी इनका हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, वहाँ पे आप मैसेज करके छोड़ सकते हैं। बहुत ज़्यादा लोग इनसे कनेक्ट करना चाहते हैं और ये अकेली इंसान है तो कि एक साथ इतने सारे लोगों को अटेंड नहीं कर सकते, तो प्लीज़ आपको पेशेंस थोड़ा सा रखना पड़ेगा। उसके अलावा हमारी मर्चेंडाइज के नए डिज़ाइंस आ गए हैं।
भाई हमारी मर्चेंडाइज की स्टोर आप चेकआउट कर सकते हैं realhit store dot com, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में। ये देखिए ओम एवोल्यूशन
और इसका बैक प्रिंट बहुत तगड़ा है, वो आपको दिख रहा होगा साइड में।
यहाँ पे आ रहा होगा, please go and check it out. और हमको भी सब्सक्राइब कर दें और मिलते हैं नए podcast में। Till then like comment share.
Okay जी,
चलते हैं जी, जय श्री कृष्णा।
जय
जय श्री
जय श्री।
श्री कृष्ण, राधे राधे।
कृष्णा, राधे राधे।